नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। UP PGT exam 2021 Hindi solve paper, यानी 2021 में हिंदी का जो पीजीटी का एग्जाम हुआ था उसका ये solved paper है और ये solved paper आपको जो है ऑफिशियल answer key के अनुसार सॉल्व किया गया है। तो ये वीडियो खासकर नए छात्रों के लिए जो पहली बार पीजीटी हिंदी का पेपर में बैठने जा रहे हैं या एग्जाम देने जा रहे हैं, उनके लिए महत्वपूर्ण हो सकता है। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। ये पीजीटी का एग्जाम हुआ था 2021 में अगस्त के महीने में, और इसमें जो है टोटल 125 क्वेश्चन है और ये जो बुकलेट है वो जो है डी सीरीज की है। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। देखिए इसमें पहला जो क्वेश्चन आया हुआ था यहाँ पर दिया है, जे हाल मिस्की मकुन तगाफुल दुराय नैना बनाए बतिया इस प्रसिद्ध पंक्ति के रचनाकार हैं। तो इसके रचनाकार हैं कौन? तो ये है अमीर खुसरो। क्वेश्चन नंबर दो है, 21वीं सदी का लड़का किस कहानीकार की कृति है? तो ये कृति है क्षमा शर्मा की। क्वेश्चन नंबर तीन पर आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी रचना का लेखक नाम सही नहीं है? तो सही नहीं है पूछ रहा है, इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा डी, सदाचार का तावीज श्रीलाल शुक्ल। ये जो है नाम सही सुमेलित नहीं है। क्वेश्चन नंबर चार है, एक में तालव्य ध्वनियों का प्रयोग हुआ है। तो किसमें तालव्य ध्वनियों का प्रयोग हुआ है? तो वह है चाचा। किसमें? चाचा में तालव्य ध्वनि का प्रयोग किया गया है, तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, चाचा। क्वेश्चन नंबर पांच है, बीड़ा पाड़ी में समास है। तो बीड़ा पाड़ी में कौन सा समास है? तो इसमें समास है बहुव्रीहि समास। क्वेश्चन नंबर छह है, रीतिकाल को सर्वप्रथम श्रृंगार काल नाम रखने का सुझाव किसने दिया था? तो ये सुझाव दिया था किसने? आचार्य विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने। क्वेश्चन नंबर सात है, छोटी हल्की गोल और किनारेदार थाली दिखाओ वाक्य में अपेक्षित है। तो वाक्य में अपेक्षित है, इस क्वेश्चन को जो है आयोग द्वारा रद्द कर दिया गया है। क्वेश्चन नंबर आठ है, हिंदी में मुक्त छंद के प्रवर्तक कवि हैं। तो हिंदी में मुक्त छंद के प्रवर्तक कवि कौन हैं? तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा बी निराला। कौन है? निराला।
क्वेश्चन नंबर नौ पर आते हैं, मैं तुमसे टेलीफोन पर बात करूंगा, इस वाक्य में टेलीफोन पर किस कारक में प्रयुक्त है? तो ये कारक पूछ रहा है, तो ये है करण कारक। क्वेश्चन नंबर दस पर आते हैं, नरसी जी का मायरा किसकी रचना है? नरसी जी का मायरा जो है किसकी रचना है? तो ये रचना है मीरा बाई की। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, अष्टाध्यायी के रचनाकार हैं, तो इसके रचनाकार कौन है? पाणिनि। क्वेश्चन नंबर बारह है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार छायावाद में प्राप्त होने वाली प्रतीक शैली पर किस साहित्य का प्रभाव है? ये प्रभाव किसका है? तो ये है फ्रांसीसी प्रभाव। क्वेश्चन नंबर तेरह है, चलती चाकी देख के दिया कबीरा रोए, दो पाटन के बीच में साबुत बचा न कोई। प्रस्तुत दोहे में प्रयुक्त शब्द शक्ति पूछ रहा है, प्रस्तुत तो शब्द शक्ति है वह है व्यंजना, सी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर चौदह है, निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो इसमें कौन सा सुमेलित नहीं है? तो ये है मधुमालती कुतुबन, ये वाला जो है युग्म सुमेलित नहीं है, डी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह पर आते हैं, जिसे तत्काल उचित या उत्तर या उपाय सूझ जाए के लिए एक शब्द होगा, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो वह है प्रत्युत्पन्नमति, इसका सी राइट आंसर हो जाएगा इसमें। क्वेश्चन नंबर सोलह है, प्रयोगवाद अपने आप में इष्ट नहीं है, वह साधन है। प्रयोग द्वारा कवि अपने सत्य को अधिक अच्छी तरह जान सकता है और अधिक अच्छी तरह व्यक्त अभिव्यक्त कर सकता है। वस्तु और शिल्प दोनों क्षेत्र में प्रयोग फलप्रद होता है, यह कथन किसका है? ये कथन पूछ रहा है किसका है, तो यह कथन है अज्ञेय। सी इसका राइट आंसर होगा अज्ञेय। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, जब ते इत ते घनश्याम सुजान अचानक ही बलसंग, सिधारे कर पै मुख चंद धरे सजनी नित सोचती है तू कहाँ मन मारे। प्रस्तुत जो पंक्ति है में किस संचारी भाव का उल्लेख है? तो इसमें संचारी भाव पूछ रहा है, तो इसमें जो है स्मृति संचारी भाव का उल्लेख है। क्वेश्चन नंबर अठारह है, सोम प्रभ सूरी की रचना है, तो ये रचना किसकी है? तो कुमारपाल प्रतिबोध की। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, निम्नलिखित में से एक सूर्य का पर्यायवाची है, तो एक सूर्य का पर्यायवाची पूछ रहा है इसमें, तो वह है अर्क। अर्क जो है सूर्य का पर्यायवाची, उन्नीस का सी। क्वेश्चन नंबर बीस है, अंतस्थ व्यंजन है, तो अंतस्थ व्यंजन इसमें से कौन है? तो वह है य र ल व, डी इसका राइट आंसर होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, यथाशक्ति में समास है, तो यथाशक्ति में समास है तो वह है अव्ययी भाव।
क्वेश्चन नंबर बाईस है, ज्ञानपीठ पुरस्कार से पुरस्कृत कृति है, तो वह कृति है चिदम्बरा। क्वेश्चन नंबर तेईस है, निम्न में से कौन सा शब्द उत्तर का विलोम नहीं है? तो उत्तर का विलोम जो है अनुत्तर, ये शब्द जो है उत्तर का विलोम नहीं है। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, फूल मरे पै मरे न बासु, यह प्रसिद्ध उक्ति किस कवि की है? तो यह कवि है, किस कवि की है उक्ति? तो यह है कालिदास की। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, दस कुमार चरित्र के रचनाकार हैं, इसके रचनाकार कौन है? इसके हैं दंडी। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, मानव प्रकृति का ज्ञान तुलसीदास से अधिक उस युग में किसी को नहीं था, यह कथन किसका है? तो ये कथन किसका है? तो ये है हजारी प्रसाद द्विवेदी का। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, निम्न उपन्यास में से कौन उसके लेखकों के साथ सुमेलित नहीं है? यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, सुमेलित नहीं है ये पूछा है, तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा अब्दुल्ला दीवाना शंकर शेष, ये सुमेलित नहीं है। इसके अलावा ए बी सी वाले सब सुमेलित हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, विलोम की दृष्टि से असंगत युग्म है, तो असंगत युग्म इसमें से कौन सा है? तो वह है साण साड़नी, ये असंगत है। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, भारतीय भाषा विज्ञान की प्रसिद्ध मनुत्री में सम्मिलित नहीं है, तो मनुत्री में सम्मिलित नहीं है तो वह है भर्तहरि। इसका राइट आंसर डी होगा, भर्तहरि। क्वेश्चन नंबर तीस है, अकहानी आंदोलन के पुरस्कर्ता माने जाते हैं, इसके पुरस्कर्ता यानी पुरस्कारकर्ता माने जाते हैं कौन है? तो वह है गंगा प्रसाद विमल। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, मधु शब्द का पंचमी विभक्ति एक वचन में रूप होता है, तो वह रूप होता है मधुना, मधुना। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, किन्नर देश में किस विधा की रचना है? तो यह है यात्रा वृत्तांत की। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, हिंदी के प्रथम अलंकार निरूपक आचार्य हैं, तो प्रथम अलंकार निरूपक आचार्य कौन है? तो वह है केशव दास। क्वेश्चन नंबर चौंतीस पर आते हैं, निम्नलिखित में से अव्ययी भाव समास का उदाहरण है, तो ये उदाहरण है किसका? रातों रात का। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, नैनों की नीलम की घाटी जिस रस घन में छा जाती है वह क्रोध की जिससे अंतर की शीतलता ठंडक पाती है, वो प्रस्तुत पंक्तियां कामायनी के किस सर्ग से ली गई है? तो यह ली गई है किससे? लज्जा से। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, एक वाक्य शुद्ध है, तो छत्तीस में कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो इसको भी आयोग द्वारा गलत करार दिया गया है क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर सैंतीस पर आते हैं, तुम्हारे मुंह में घी शक्कर का सही अर्थ होगा, तो इसका सही अर्थ है ईश्वर करे तुम्हारा समाचार सत्य हो। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, इनमें से एक विदेशी भाषा का शब्द है, तो इनमें से एक विदेशी भाषा का शब्द पूछ रहा है, कौन सा है? तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा एक कतार। कतार जो है विदेशी भाषा का शब्द है इसमें। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, निश्चय शब्द में कौन सी संधि है? निश्चय, तो निश्चय शब्द में जो है कौन सी संधि है? तो वह है विसर्ग संधि। इसका राइट आंसर डी होगा उनतालीस का, विसर्ग संधि निश्चय में। क्वेश्चन नंबर चालीस पर आते हैं, शांति प्रिय द्विवेदी कृत परिव्राजक की प्रजा क्या है? तो ये जो है एक प्रकार की आत्मकथा है, तो बीस का राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, जो कम खर्च करने वाला हो के लिए एक शब्द क्या होगा? तो इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो वह है मितव्ययी। क्वेश्चन नंबर बयालीस है, निम्नलिखित में से कौन सी एक रचना राष्ट्रीय सांस्कृतिक धारा की नहीं है? तो वह रचना का नाम है प्रभात फेरी। क्वेश्चन नंबर तिरालीस है, बिहारी अकेले कवि हैं जिन्होंने ग्रामीण संस्कृति के विरुद्ध घृणा की अभिव्यक्त की है, यह किसका कथन है? तो यह किसका कथन है? तो यह है बच्चन सिंह का। तिरालीस का डी इसमें राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, रस सूत्र के किस व्याख्याता ने रस निष्पत्ति की प्रक्रिया की पुष्टि चित्र तुरंग न्याय के आधार पर की है? ये किया है किसने? शंकुक, शंकुक ने। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, निम्नलिखित में से कौन, निम्नलिखित में से अघोष महाप्राण ध्वनि है? अघोष महाप्राण ध्वनि है तो वह है ख, यानी ए इसका राइट आंसर होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर छियालीस है, संबत सोलह सौ इकतीसा करहूं कथा हरिपद धरि सीसा, उपयुक्त पंक्तियों में से किस प्रसिद्ध ग्रंथ के रचना काल का संकेत किया गया है? तो ये संकेत किया गया है किसमें? तो वह है रामचरित्र मानस में। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, एक वाक्य में अपादान कारक का प्रयोग हुआ है, तो वह हुआ है लड़का बाजार से लौटा। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, निस्सहाय हिंदू उपन्यास के लेखक कौन हैं? तो इसके लेखक हैं राधा कृष्ण दास से। क्वेश्चन नंबर उनचास है, मंगलेश डबराल का कविता संग्रह है, ये कविता संग्रह किसका है? पहाड़ पर लाल टेन। क्वेश्चन नंबर पचास पर आते हैं, भाग्य का पर्यायवाची नहीं है, तो भाग्य का पर्यायवाची नहीं है पूछा जा रहा है, तो वह है नियत। नियत जो है भाग्य का पर्यायवाची नहीं है। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, निम्नलिखित में से किस रचना और उसकी विधा का नाम सही नहीं है? तो वह है जूठन स्मरण, ये जो है इसका सही नहीं है।
क्वेश्चन नंबर बावन है, हिंदी के किस आचार्य ने छल नामक संचारी भाव को प्रचारित किया? तो ये है देव, इसका राइट आंसर हो जाएगा देव। क्वेश्चन नंबर तिरपन है, तांबे के कीड़े नामक लघु नाटक के लेखक हैं। तो इसके लेखक हैं भुवनेश्वर प्रसाद, यानी तिरपन का राइट आंसर बी हो जाएगा भुवनेश्वर प्रसाद। क्वेश्चन नंबर चौवन पर आते हैं, जिस वाक्य में एक वचन का प्रयोग हुआ है, जिस जिस वाक्य में एक वचन का प्रयोग हुआ है वह वाक्य कौन सा है? तो वह वाक्य है लड़के ने कहा, इसमें एक वचन है। क्वेश्चन नंबर पचपन पर आते हैं, पंत जी की रचनाओं बीड़ा और पल्लव दोनों में अंग्रेजी कविताओं के लिए हुए भाव और अंग्रेजी भाषा के लाक्षणिक प्रयोग बहुत मिलते हैं, यह कथन किसका है? तो ये कथन है डॉक्टर रामचंद्र शुक्ल का। क्वेश्चन नंबर छप्पन है, आपने क्या कहा सो मैंने नहीं सुना, वाक्य में अपेक्षित है। तो इसमें अपेक्षित है क्या? तो वह है एक अल्प विराम एक पूर्ण विराम। बीस का राइट आंसर हो जाएगा छप्पन का बी। क्वेश्चन नंबर संतावन पर आते हैं, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध द्वारा रचित ठेठ हिंदी का ठाट किस विधा की रचना है? तो ये विधा पूछ रहा है किस विधा की रचना है, तो ये विधा है उपन्यास। क्वेश्चन नंबर अंठावन है, रत्नाकर जोपम कथा पुस्तक का संबंध किससे है? तो ये संबंध किससे है? वज्रयानी सिद्ध से। क्वेश्चन नंबर उनसठ है, कबीर का भक्ति आंदोलन विद्रोह मूलक है जो गोस्वामी तुलसीदास का प्रतिरोधात्मक यह विचार व्यक्त करने वाला विद्वान है। तो अब विद्वान का नाम है doctor Bachchan Singh. Question number साठ है, उर्दू आगत शब्द है। तो उर्दू आगत शब्द है किसका? ये तुर्की का है। डी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर इकसठ है, मीराबाई की उपासना है। तो मीराबाई की उपासना है माधुर्य भाव में। क्वेश्चन नंबर बासठ है, कान्हा शब्द है। तो कान्हा शब्द क्या है? तो वह है कान्हा शब्द तद्भव शब्द है। क्वेश्चन नंबर तिरसठ है, निम्न में से कौन गीति नाट्य नहीं है? इसको आयोग द्वारा जो है रद्द किया गया है क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर चौंसठ पर आते हैं। चौसठ नंबर, भक्ति काल के किस कवि ने बरवे नामिका भेद लिखा है? ये लिखा है किसने? रहीम ने। इसका राइट आंसर होगा ए, रहीम। क्वेश्चन नंबर पैंसठ है, कान पर जू रेंगना मुहावरा का सही अर्थ क्या है? तो इसका सही अर्थ है बिल्कुल ध्यान न देना। क्वेश्चन नंबर छाछठ है, पहाड़ी हिंदी का विकास किस अपभ्रंश माना गया है? इसको भी आयोग द्वारा क्वेश्चन को गलत या रद्द किया गया है। क्वेश्चन नंबर सड़सठ पर आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा धनुष का पर्याय नहीं है? तो अस्सी जो है धनुष का पर्याय इसमें नहीं है। क्वेश्चन नंबर अड़सठ है, निम्नलिखित में से घनानंद की रचना नहीं है। तो घनानंद की कौन सी इसमें रचना नहीं है? तो वह है पक्षी विलास जो है घनानंद की रचना नहीं है। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर है, घड़ों पानी पड़ना मुहावरा का अर्थ है। तो इसका अर्थ होगा अत्यंत लज्जित होना। क्वेश्चन नंबर सत्तर है, निम्नलिखित में से कौन सा बहुव्रीहि समास का उदाहरण नहीं है? तो राजपुरुष ये जो है बहुव्रीहि समास का उदाहरण नहीं है। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर है, जहां उपमेय का प्रतिषेध कर उपमान की स्थापना की जाए वहां अलंकार है। तो वहां जो है अलंकार का नाम है अपहनुति, अपहनुति। क्वेश्चन नंबर बहत्तर है, अस्था धातु का विधि लिड प्रकार प्रथम पुरुष बहुवचन इसमें कौन सा होगा? इसमें होगा तिष्ठेयु। बहत्तर का राइट आंसर इसमें होगा ए, तिष्ठेयु। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर है, इनमें से एक पतवार का पर्यायवाची है। तो पतवार का पर्यायवाची है कर्ण। इसका राइट आंसर सी होगा तिहत्तर का कर्ण। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर है, कारण के अभाव में कार्य की उत्पत्ति होना किस अलंकार का परिचायक है? ये परिचायक है बी भावना का। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर पर आते हैं, बरवे छंद है। तो बरवे छंद है अर्ध सममात्रिक। बीस का राइट आंसर होगा अर्ध सममात्रिक। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर है, निम्न में से कौन सी रचना सर्वेश्वर दयाल सक्सेना की नहीं है? तो वह है एक शहर की मौत। छिहत्तर का राइट आंसर डी होगा एक शहर की मौत। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर है, सौरसैनी अपभ्रंश के अंतर्गत आने वाली भाषा कौन नहीं है? तो वह है तेल। इसका राइट आंसर बी होगा तेल। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर है, एक तत्सम शब्द है। तो इनमें से कौन सा एक तत्सम शब्द है? तो वह है डाकनी, एक जो है तत्सम शब्द है। क्वेश्चन नंबर उन्यासी है, तुलसीदास चंदन घिसे निबंध के लेखक हैं। इस निबंध के लेखक कौन हैं? तो इस निबंध के लेखक हैं हरिशंकर परसाई। उन्यासी का बी राइट आंसर होगा हरिशंकर परसाई।
क्वेश्चन नंबर अस्सी पर आते हैं, बूढ़े मुंह मुहासे प्रहसन के लेखक हैं। तो इसके लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं राधा चरण गोस्वामी। अस्सी का ए राइट आंसर होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर इक्यासी है, दोपहर में समास है। तो दोपहर में कौन सा समास है? तो इसमें है द्विगु समास। क्वेश्चन नंबर बयासी है, निम्नलिखित वाक्यों में से कौन सा शुद्ध है? तो इनमें से कौन सा शुद्ध है? तो ये है मैं आप पर श्रद्धा रखता हूं, ये शुद्ध वाक्य। डी इसका राइट आंसर होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर तिरासी है, एक में उपसर्ग का प्रयोग है। इसमें कौन से जो है उपसर्ग का प्रयोग है? तो ये है कुढंग। डी इसका राइट आंसर होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर चौरासी है, चाय आगत शब्द है। तो चाय आगत शब्द है तो ये है चीनी, चीनी से है, चीन से बना है चाय आगत शब्द। क्वेश्चन नंबर पचासी है, लिंग की दृष्टि से एक वाक्य शुद्ध है। तो एक वाक्य शुद्ध कौन सा है? तो वह है दही खट्टा है। ये वाक्य जो है शुद्ध है, दही खट्टा है। क्वेश्चन नंबर छियासी है, पुष्य या पुण्य को हिंदी का प्रथम कवि किस आलोचक ने माना है? तो ये माना है, कवि का नाम है शिव संग शिव सिंह सेंगर। क्वेश्चन नंबर सतासी है, शेखर जोशी की कहानी है। तो शेखर जोशी की कहानी कौन है इसमें? तो वह है विपत्ति। क्वेश्चन नंबर अट्ठासी है, इनमें से एक का अर्थ एतराज है। इनमें से एक का अर्थ एतराज है, तो किसका अर्थ एतराज है? तो वह है महुए का पेड़। क्वेश्चन नंबर नवासी है, विज्ञान गीता किसके द्वारा लिखी गई है? तो विज्ञान गीता जो है किसके द्वारा लिखी गई है? तो वह है केशव दास द्वारा। क्वेश्चन नंबर नब्बे है, इतिवृत्ति और आलोचना का समवेत रूप होने से वह इतिहास आज भी प्रकाश स्तंभ बना हुआ है। इस कथन में जिस इतिहास की ओर संकेत दिया गया है उसके लेखक हैं। तो उसके लेखक कौन है ये पूछ रहा है, तो उसके लेखक हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल। क्वेश्चन नंबर इक्यानवे है, एक दिन बोलेंगे पेड़ काव्य संग्रह के रचनाकार हैं। तो इसके रचनाकार कौन है? तो वह है सौमित्र मोहन। क्वेश्चन नंबर बानवे है, इस बोली में कर्ता कारक की विपत्ति का प्रयोग नहीं होता है, तो वह है अवधि में। क्वेश्चन नंबर तिरानवे है, एक की वर्तनी शुद्ध है। तो तिरानवे नंबर क्वेश्चन में किसकी वर्तनी शुद्ध है? तो वह है अन्नास। इसका राइट आंसर हो जाएगा अन्नास, इसमें वर्तनी शुद्ध है।
क्वेश्चन नंबर चौरानवे है, उत्तर रामचरित्र का प्रधान रस है। इसमें प्रधान रस है करुण। इसका राइट आंसर हो जाएगा चौरानवे का बी करुण। क्वेश्चन नंबर पंचानवे है, संत साहित्य के संबंध में कौन सा कथन उचित प्रतीत नहीं होता है? तो वह कथन बी है, यानी रामचंद्र शुक्ल के अनुसार यह इस्लामिक आक्रमण से पराजित हिंदू जनता के असहाय मन स्थिति का परिणाम है। ये जो है प्रतीत कथन या उचित नहीं है। तो बीस का राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर छियानवे पर आते हैं, निम्नलिखित शब्दार्थों के युग में से कौन सा युग्म गलत है? तो कौन सा युग्म इसमें गलत है ये पूछा जा रहा है, तो वह है सिर स्कम शिखा, ये युग्म जो है आपका गलत है। क्वेश्चन नंबर संतानवे है, निम्नलिखित में से कौन सा अलंकार ग्रंथ नहीं है? तो अंग दर्पण ये जो है अलंकार ग्रंथ नहीं है। क्वेश्चन नंबर अंठानवे है, शैशव के सुंदर प्रभात का मैंने नव विकास देखा, यौवन की मादक लाली में यौवन का हुलास देखा, पंक्तियां किसके द्वारा लिखी गई है? ये पंक्तियां किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये है सुभद्रा कुमारी चौहान के द्वारा। क्वेश्चन नंबर निन्यानवे है, मनोहर श्याम जोशी का उपन्यास है। तो ये उपन्यास किसका है? कसप। मनोहर श्याम जोशी का उपन्यास का नाम है कसप। निन्यानवे का राइट आंसर होगा ए। क्वेश्चन नंबर सौ पर आते हैं, बहुवचन की दृष्टि से एक वाक्य शुद्ध है। तो एक वाक्य शुद्ध है वह है चिड़िया उड़ गई, ये सही है इसमें। क्वेश्चन नंबर 101 है, वारी शब्द की द्वितीय विभक्ति द्विवचन कौन सा है? तो वह है वारिणः। सी बीस का राइट आंसर होगा इसमें, सी ऊपर है, इसका बी वारणी, इसका बी राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 102 है, हिंदी के मार्क्सवादी समीक्षक हैं। तो हिंदी के मार्क्सवादी समीक्षक हैं कौन है? तो वह है डॉक्टर नामवर सिंह। सी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 103 है, आंखें बिछाना मुहावरा का सही अर्थ है। तो इसका सही अर्थ है हृदय से आदर करना। क्वेश्चन नंबर 104 है, छायावाद बड़ी सहृदयता के साथ प्रभाव साम्य पर ही विशेष लक्ष्य रखकर चला है। छायावाद के संबंध में यह कथन किसका है? तो यह कथन है आचार्य रामचंद्र शुक्ल का। तो 104 का राइट आंसर होगा इसमें ए। क्वेश्चन नंबर 105 है, किसी शुभ कार्य को विविध विधान यानी विधि विधान और श्रद्धापूर्वक करना क्या कहलाता है? तो यह कहलाता है अनुष्ठान, इसको कहा जाता है अनुष्ठान। क्वेश्चन नंबर 106 है, बचपन की स्मृतियां के लेखक हैं। तो बचपन की स्मृतियां के लेखक कौन है? तो वह है राहुल सांकृत्यायन। क्वेश्चन नंबर 107 है, जगत शब्द का कौन सा रूप तीन विभक्तियों में से एक रहता है? तो वह रूप है जगत भ्याम।
बीस का राइट आंसर हो जाएगा जगत भ्याम। क्वेश्चन नंबर 108 है, मरने के लिए तैयार हो जाना अर्थ देने वाला मुहावरा है। तो इसका क्या अर्थ होगा? इसका होगा सिर पर कफन बांध लेना। क्वेश्चन नंबर 109 है, कुवलय माला कथा के लेखक कौन हैं? तो इसके लेखक कौन है ये पूछा जा रहा है। इसके लेखक हैं उद्धतन सूरी। क्वेश्चन नंबर 110 है, अजीर शब्द का अर्थ है। तो अजीर शब्द का क्या अर्थ है? तो इसका अर्थ है आंगन। क्वेश्चन नंबर 111 है, सर्वेश्वरा घोषवंतो बलवंतो वक्तव्य, यह कथन किस ग्रंथ का है? तो यह है छंदोग्य उपनिषद का। क्वेश्चन नंबर 112 है, विष्णु प्रभाकर कृत आवारा मसीहा क्या है? तो आवारा मसीहा जो क्या है, एक जीवनी साहित्य है। क्वेश्चन नंबर 113 पर आते हैं, विलोम की दृष्टि से एक युग्म अशुद्ध है। तो एक युग्म अशुद्ध है तो वह है आसिम सामिस, ये जो है अशुद्ध है। 113 का राइट आंसर सी होगा। 114 नंबर पर आइए, एक वाक्य शुद्ध है, तो इसमें कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो वह है बी, वहां मिष्ठान की बड़ी दुकान है, ये वाक्य जो है शुद्ध है। क्वेश्चन नंबर 115 है, निर्गुण भक्ति वाक्य धारा में उदासी संप्रदाय के प्रवर्तक कौन हैं? इसके प्रवर्तक हैं श्री चंद्र। क्वेश्चन नंबर 116 है, समष्टि शब्द का विलोम है। तो समष्टि शब्द का विलोम क्या होगा? तो इसका विलोम है व्यष्टि। क्वेश्चन नंबर 117 है, अमीय हलाहल मद भरे सेत श्याम रतनार, जियत मरत झुकी झुकी परत जेही चितवत एक बार, उपयुक्त दोहे में अलंकार है। तो इसमें कौन सा अलंकार है? तो इसमें जो है यथासंख्य अलंकार है। क्वेश्चन नंबर 118 है, भ्रूण हत्या निबंध के लेखक हैं। तो भ्रूण हत्या निबंध के लेखक कौन है? तो ये है भारतेंदु हरिश्चंद्र। क्वेश्चन नंबर 119 है, इस बोली में उत्तम पुरुष एक वचन के स्थान पर उत्तम पुरुष बहुवचन का प्रयोग किया जाता है। तो कौन सी बोली है? तो वह बोली है अवधि। क्वेश्चन नंबर 120 है, नई कविता के विषय में असत्य कथन है। तो इसमें असत्य कथन कौन सा है? तो इसमें डी आपका असत्य है, यह कविता अंशोन्मुख मध्यम वर्गीय समाज के जीवन पर चित्रण, ये जो है गलत है। क्वेश्चन नंबर 121 है, जो मर रहा हो के लिए एक शब्द क्या होगा? जो मर रहा हो तो एक शब्द होगा मुमूर्ष, मुमूर्षु, ये 20 का राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 122 है, तार सप्तक का प्रकाशन काल है। तो इसका प्रकाशन काल उन्नीस में हुआ था। क्वेश्चन नंबर 123 पर आते हैं, जहां उपमेय स्वयं अपना उपमान हो वहाँ अलंकार है। तो वहाँ पर कौन सा अलंकार है? तो वहाँ है अन्वय अलंकार। क्वेश्चन नंबर 124 है, भक्तिकालीन रस सिद्धांत विषयक ग्रंथ है। इसको आयोग द्वारा क्वेश्चन रद्द कर दिया गया है। क्वेश्चन नंबर 125 है, संथाली भाषा किस भाषा परिवार से संबंधित है? तो ये है आस्ट्रिक परिवार से। तो ये थे उत्तर प्रदेश पीजीटी हिंदी जो 2021 का solved paper है, डी सीरीज है। तो उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।